हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ एक कप पोहे से टेस्टी स्नैक्स रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान और झटपट बनकर तैयार होगी। तो चलिए बनाते हैं।
स्नैक्स को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर तड़के की तैयारी करते हैं। एक पैन लेंगे, पैन में यहाँ पर थोड़ा सा तेल डालेंगे, एक चम्मच के करीब। जैसे ही तेल गर्म होगा उसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डालेंगे और यहाँ पर चार पांच कड़ी लीव्स है जो सूखे हैं। अगर इसकी जगह पे आपके पास फ्रेश लीव्स हैं वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। और थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच के डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स हैं, वो इसमें डाल देते हैं। और डाल देते हैं नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। इन सभी चीज़ों को अच्छे से पका लेंगे। जैसे ये सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएंगी इसमें डाल देंगे आधा कप भर करके पानी का। पानी याद रखिए, आपने एक कटोरी अगर पोहा लिया है तो उसका आधा ही यहाँ पर पानी लेंगे। जैसे ही पानी में अच्छे से उबाल आ जाएगा, उबाल आने के बाद यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे।
यहाँ पर जब तक हमारा पानी ठंडा हो रहा हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर लिया मैंने एक कप भर करके ये पोहा, इसको मैंने अच्छे से छान लिया था। इसमें डालेंगे हम दो चम्मच के करीब ये सूजी ली है। सूजी इसमें अच्छा बाइंडिंग आएगा इसलिए इसमें डाल देते हैं। और इसमें डालेंगे जो हमने पानी गर्म करके रखा था वो डाल देते हैं। ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना इसको, थोड़ा सा गुनगुना ही पानी रहे तो वही अच्छा है। और इसको हम ढक करके दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं। दस मिनट हो गए हैं। यहाँ पर पोहे को चेक करते हैं। पोहे ने सारा का सारा पानी अच्छे से सोख लिया है, एकदम से सूखा सूखा ड्राई ड्राई हो गया है। इसको हम मसल के देख रहे हैं तो अच्छे से मसला जा रहा है। इसी तरह से सारे पोहे को हम मसल लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हम यहाँ पर तीन उबले हुए आलू हैं, इसको मैंने कद्दूकस करके लिया है। आप चाहें तो इसको मैश करके भी ले सकते हैं। ये इसमें डाल देते हैं। इसके बाद डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया और दो हरी मिर्च इसको मैंने बारीक कट करके रखा था वो इसमें डाल दिया है। यहाँ पर एक चम्मच के करीब डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। सब्जियाँ आप अपने हिसाब से ले सकते हो और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करते हैं। एक अच्छे सा डो बना लेना है, जिस तरह आटा लगाते हैं हमें उसी तरह से लगा लेना है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए सारा का सारा ये अच्छे से हो गया है। इसमें डाल देते हैं हमें भुना हुआ जीरे का पाउडर है। इसकी जगह पर मसाले आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसको हम रख देते हैं। यहाँ पर हाथों को मैंने इस तरह से तेल से ग्रीस कर लिया है। अब लेंगे थोड़ा सा इसमें से ये डो और इसको हम हाथों की हेल्प से ही एक लोई बना लेंगे। लोई बनाने के बाद इस तरह हम हाथ से ही इसको लंबा लंबा कर लेते हैं और इसको हम ऊपर से फ्लैट कर देंगे एकदम से और इस तरह शेप दे देंगे इसको। और इसके बाद इसको हम यहाँ पर चाकू से इसके पीसेस कट कर लेंगे। यहाँ पर जो भी आप शेप देना चाहे स्नैक्स को आप दे सकते हैं। मैं इस तरह इसको लंबा बना रही हूँ। यहाँ पर देखिए इस तरह मैंने इसको बीच में से दो पीसेस में कट कर दिया है और ये छोटे छोटे जिस तरह हम बर्फ़ी बनाते हैं उसी तरह से मैंने कट कर लिया।
अब हम इनको फ्राई करते हैं। यहाँ पर तेल को हमें मीडियम गर्म रखना है और सारे पीसेस इसमें डाल देते हैं। एक बैच में जितने पीसेस में आ सकते उतने डाल दीजिए और इसको एक बैच को पकने में यहाँ पर दो से तीन मिनट लगते हैं और इन्हें हम पलट करके पका लेते हैं। और देखिए ये स्नैक्स बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो लीजिए हमारा एक बैच यहाँ पर बनकर हो गया तैयार। अब इसको हम निकाल लेते हैं। आप इसको जितना भी पकाना चाहते हैं पका लीजिए। अगर आप इसको ज़्यादा डार्क करना चाहते हो उस कर सकते हैं। मैंने इसमें से निकाल लिए हैं ये सारे। और लीजिए हमारे टेस्टी स्नैक्स यहाँ पर बनकर तैयार हैं। Thank you, bye.